अगर मैं आपसे पूछू कि बल्प का विश्कार किस ने किया था तो 99 परतीशत लोगों का जवाब होगा कि थॉमस अलवा एडिसन ने किया था परंतु यह सच नहीं है क्योंकि साइन इन्वेंशन की किताबों में यह बाद विद्प्रूफ बताई गई है कि एडिसन से 50 साल पहले साइन्टिस्ट जोसेफ स्वान ने बल्प आविश्कार किया था एडिसन ने 1889 में सिर्फ बल्प की थोड़ी अलग डिजाइन बनाई और पेटेंट कर लिया और बाद में जोसेफ स्वान के क्लेम करने पर एडिसन ने रोयल्टी अदा की और इसके बाद से थोमस अलवा एडिसन को बल्प का इन्वेंटर यानि खोच करता कहा जाने लगा इसी तरीके के इंटरस्टिंग फैक्ट्स के लिए आप अमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू